चुनावी मौसम आते ही राजस्थान के बांसवाड़ा ज़िले के उमराई गाँव में त्रिपुरा सुंदरी मंदिर में सियासी नेताओं की भीड़ लगने लगती है। मान्यता है कि देवी त्रिपुरा सुंदरी श्रद्धालुओं को सियासी सफलता का आशीर्वाद देती है। लिहाजा सरपंच से लेकर मंत्री, मुख्यमंत्री और तमाम नेता अपनी राजनीतिक उम्मीदों पर आशीर्वाद का लेप चढ़ाने के लिए मंदिर में मन्नतें मांगते हैं।
जो भी साम्राज्य को इच्छुक हैं, अभी वर्तमान में जो चुनाव आ रहे हैं, तो हर व्यक्ति जो भी अपने जिस जिस पार्टी का व्यक्ति है वह यहाँ आता है और माँ के सामने अपनी कामना के लिए प्रार्थना करता है और प्रार्थना करके जाता है। तो कहा जाता है कि यह यद भाग्यम तत्फलम, जिसके भाग्य में जो लिखा होता है उसका फल माँ भगवती देती ही है।
विपक्ष के उपनेता सतीश पुनिया अक्सर मंदिर में आते हैं। उन्होंने कहा कि नेता लोगों की सेवा करने के मार्गदर्शन के लिए देवी की पूजा करते हैं।
आज भी शक्ति का स्मरण और शक्ति की पूजा हर सनातनी करता है। त्रिपुरा सुंदरी का बांसवाड़ा स्थित स्थान ऊर्जा से परिपूर्ण है और आस्था के लिए आ, हर समय किसी न किसी रूप में लोग वहाँ दर्शन के लिए भी जाते हैं और वहाँ पर अपने आप को उस देवी से आ, ये अर्चना करने के लिए, अभ्यर्थना करने के लिए कि समाज और राजनीति में वो और ज़्यादा उत्साह के साथ काम कैसे करें, उस मनोबल के साथ कैसे काम कैसे करें।
मंदिर के गर्भगृह में देवी त्रिपुरा की काले रंग की भव्य मूर्ति है। मूर्ति के हाथों में कई हथियार हैं। नेताओं के अलावा भी भारी संख्या में श्रद्धालु माँ त्रिपुरा से आशीर्वाद लेने के लिए मंदिर में आते हैं।
दर्शन करना है माता जी के और यहाँ ये वागड़ के हमारे प्रसिद्ध देवी है और फैमिली के साथ आज दर्शन करने आए तो बहुत अच्छा लगा और माता रानी सबकी मनोकामना पूरी करती है और यहाँ हर तादाद में भीड़ उमड़ती रहती है और आसपास ये वागड़ की प्रसिद्ध देवी है।
त्रिपुरा सुंदरी को राजयोगिनी माता भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर बड़े बड़े राजनेता, चाहे वो विधायक से लगाकर प्रधानमंत्री जी तक, मुख्यमंत्री जी तक, राष्ट्रपति महोदय भी यहाँ पर दर्शन का लाभ लेने के लिए आते हैं और यहाँ पर अपनी जो अर्जी लगाते हैं और माँ से प्रार्थना करते हैं तो उनकी मांग पूरी भी होती है। माँ उनकी विनती सुन करके उनको इसलिए माता जी को राजयोगिनी माता भी कहा जाता है, त्रिपुरा सुंदरी माता को।
राजस्थान की सभी 200 विधानसभा सीटों पर 25 नवंबर को चुनाव होंगे। वोटों की गिनती 3 दिसंबर को होगी।